हाय फ्रेंड्स, आप लोगों में से कई लोग ऐसे होंगे जो अपने सेविंग बैंक अकाउंट को मैनेज करने के लिए इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते होंगे, या कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनका अकाउंट एसबीआई में है और वो yono SBI नाम की एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो शायद ही बहुत कम लोगों को पता हो। क्या आपको पता है क्या जब भी आप अपनी yono SBI या फिर अपना किसी भी परचेज़ का पेमेंट कार्ड के थ्रू या किसी यूपीआई के थ्रू करते हैं तो आपको कुछ एक रिवार्ड पॉइंट्स मिलते हैं। उस रिवार्ड पॉइंट्स को रिडीम करके आप कई प्रकार के प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं, नहीं ना? तो आइए आज इसी वीडियो के तहत ये जानकारी हासिल करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सीखो और सिखाओ। तो फ्रेंड्स, इन रिवॉर्ड्स पॉइंट्स के बारे में जानने और इन्हें रिडीम करने के लिए आपके पास होना चाहिए yono SBI का ऐप और उस yono SBI app को ओपन करना है। उस yono SBI app को ओपन करने के बाद आपने अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालना है। ये अभी मेरा होम पेज का इंटरफेस खुल गया है yono SBI का। तो ये इस प्रकार का होगा कुछ। अभी आपको क्या करना है, सबसे नीचे जाना है और सबसे नीचे होगा SBI rewards. SBI rewards पे सिंपली क्लिक करना है। SBI rewards पे आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे माय रिवॉर्ड्स में 2139 पॉइंट्स आ रहे हैं और वहाँ लिखा भी हुआ है you have 2139 points. उसके नीचे रिडीम नाउ का ऑप्शन दिया हुआ है। उसके नीचे टोटल देखें तो total earned points 3093, total redeem point zero, total ex point expired points 954, यानी कि 954 पॉइंट्स ऐसे हैं जिसका इस्तेमाल मैंने किया ही नहीं है और वो एक्सपायर हो गए हैं। और उसके नीचे दिए हुए हैं कुछ ऐसे पॉइंट्स जो मेरे जल्द ही एक्सपायर होने वाले हैं, जैसे 28 फरवरी को इतने पॉइंट्स, 31 मार्च को इतने पॉइंट्स या 30 अप्रैल को इतने पॉइंट्स मेरे एक्सपायर हो जाएंगे। और उसके नीचे ट्रांजैक्शन डिटेल्स दी हुई है कि मेरे मैंने कब कितने पॉइंट्स कहाँ से कमाए हैं। आप यदि डेट वाइज देखना चाहें तो आप डेट वाइज भी देख सकते हैं। तो अभी देखते हैं इनको रिडीम कैसे किया जाए। अभी जो you have 2139 points के नीचे रिडीम नाउ का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करना है।
फिर एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपको अपने पॉइंट्स के एवज़ में रिडीम करके अलग अलग प्रकार के प्रोडक्ट्स ले सकते हैं। वो प्रोडक्ट्स की कैटेगरीज हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स या होम अप्लाइंसेस, किसी भी प्रकार का आप खरीद सकते हैं। तो देखिए ये आ गया है कि आपको क्या करना है। मर्चेंडाइज पे जाना है, गिफ्ट एंड वाउचर पे जाना है, इंस्टा वाउचर, या फिर अलग अलग प्रकार फ़्लाइट में इस्तेमाल कर लेना है, होटल में इस्तेमाल कर लेना है। तो ये अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस इसमें दिए हुए हैं। तो मैं इसमें देखता हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स में। इलेक्ट्रॉनिक्स में जब मैं गया तो इलेक्ट्रॉनिक्स में जाने के बाद इसमें अलग अलग इलेक्ट्रॉनिक्स के पॉइंट्स और उसके रुपीस दिए होंगे। जैसे कि हम सपोज़ करते हैं ये मोटोरोला के हेडफोन्स, मोटोरोला के हेडफोन्स 14,236 पॉइंट्स के हैं, ठीक है। तो यदि आपके पास इतने पॉइंट्स नहीं हैं तो आपके पास जितने पॉइंट्स हैं, सपोज़ आपके पास सिर्फ 3000 पॉइंट्स हैं, तो आप 3000 पॉइंट्स दे करके और बाकी पेमेंट करके हासिल इसको कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए मेरे पास सिर्फ 3000 पॉइंट्स हैं, तो मैं ये तकरीबन 3000 पॉइंट्स के ऊपर गया और 3000 पॉइंट्स के अलावा मुझे इसको देने पड़ेंगे two thousand seven hundred and ninety nine rupees, तो मैं ये ले सकता हूँ। और भी कोई एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि ये आ, ये माउस है, ये माउस है one thousand five hundred ninety six points का। तो अगर मेरे को ये माउस चाहिए तो इनमें इतने पॉइंट्स कटा करके इसको ऐड टू कार्ट में करके ले सकता हूँ, जो कि कुरियर से आपके एड्रेस के ऊपर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी जानकारी अपने रिडीम पॉइंट्स करने के लिए, जो रिवार्ड्स पॉइंट्स मिलते हैं आपको उसको रिडीम करने की जानकारी। बहुत से लोगों को ये जानकारी नहीं रहती है, तो ये ज़रूरी है कि आपको ये पता हो और आज ही अपना yono SBI का ऐप खोल के देखें कि आपके कितने पॉइंट्स हैं जो आपको पता ही नहीं है और आपके अकाउंट में पड़े हुए हैं। Thank you.